Hello friends, welcome to Education Zone channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे एमए history के लिए, एमए history के सिलेबस के बात के बारे में बात करेंगे, एमए history के बुक लिस्ट के लिए बात करेंगे। तो आपको JNU में जो एडमिशन लेना है एमए history के लिए, उसमें सबसे पहले तो मैं ये बता दूँ कि इसमें टोटल कुल मिला के सौ क्वेश्चन होते हैं। सौ क्वेश्चन जो होते हैं वो एंशिएंट इंडिया, मिडिवल इंडिया और मॉडर्न इंडिया से आते हैं। प्लस में आपको जो क्वेश्चन मिलेगा यहाँ पे, उसमें एक सबसे बड़ा पार्ट मिलता है कॉम्प्रीहेंशन का। तो कॉम्प्रीहेंशन का पार्ट आपको यहाँ पे मिलता है। कॉम्प्रीहेंशन जो होता है JNU के पेपर में history के लिए, उसमें आपको जो क्वेश्चंस होते हैं वो इसी सब टॉपिक से आते हैं, एंशिएंट, मिडिवल और मॉडर्न इंडिया से। पर उसमें ये होता है कि आपको कोई स्टेटमेंट दे दिया रहता है या कोई पैराग्राफ दे दिया रहता है और आपको बताना होता है कि क्वेश्चन इसमें से कैसे बनाने हैं। तो एक बहुत बड़ा पार्ट उससे आता है। देखो जो एमए का एंट्रेंस होता है ना JNU के लिए, उसमें ये होता है कि क्वेश्चन तो एंशिएंट, मिडिवल और मॉडर्न तीनों से पूछे जाते हैं, लेकिन जब आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगा तो आपको अपना अपना सेंटर चुनना होगा कि आपको एंशिएंट से करना है, मेडिवल से करना है या मॉडर्न से करना है। तो ये आपको पहले ही भर देना होता है फॉर्म में कि आप किस मीन्स स्ट्रीम से करना चाहते हो history, लेकिन क्वेश्चन आपको तीनों तीनों स्ट्रीम से पूछे जाएंगे। उसके बाद है कि देखो जो सिलेबस JNU के प्रॉस्पेक्टस में दिया हुआ है ना, वो बहुत ज़्यादा ही डिटेल्ड नहीं है, बहुत ज़्यादा डिटेल्ड नहीं है। उसमें बस ये दिया हुआ है कि जनरल कॉम्प्रिहेंशन से क्वेश्चन होंगे। दूसरा जो है वो टॉपिक है, काफ़ी ब्रॉड है टॉपिक, उसमें ये कहा जाता है कि broad understanding of the social sciences. अब देखो क्या है कि सोशल साइंसेज में तो बहुत सारे मीन्स सब्जेक्ट्स आ जाते हैं। यहाँ पे जो ट्रिपल एस का सेंटर है, स्कूल ऑफ सोशल स्टडीज़ का सेंटर है, उसमें आपको पॉलिटिकल साइंस मिलेगा, उसमें आपको सोशियोलॉजी मिलेगा, इकोनॉमी मिलेगा, सी एच एस यानी history का सेंटर मिलेगा। लेकिन क्या अब इसके अगर हम अकॉर्डिंग जाए तो क्या हमें सोशल साइंस के हर सब्जेक्ट को पढ़ना है? नहीं, ऐसा भी नहीं है। जो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को उठा उठा के एनालाइज करोगे तो आपको पता चलेगा कि क्वेश्चन जो है मेनली history से ही पूछे जाते हैं। लेकिन history में क्वेश्चन जो है वो कहाँ कहाँ से पूछे जाते हैं? तो history में जो क्वेश्चन है वो पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और सोशल history से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको पॉलिटिकल history पता हो, हो, करनी होगी कि कौन से समय में कौन सा राजा था, उसका समय काल कहाँ तक था, उस राजा के समय में क्या-क्या हुआ, इकोनॉमिक उसने कौन से कौन से ऐसे डिसीजन लिए, इकोनॉमिकली कैसे मतलब कि उसने अपने स्टेट को संभाला। सोशल history भी पढ़नी होगी आपकी इंडिया की कि इंडिया का सोशल history कैसा रहा था। अगर हम वैदिक काल का देखते हैं या पोस्ट वैदिक एज का देखते हैं तो उस समय का सोशल जो you know apparatus था, सोशल जो मेकअप था उस समय का कि कैसे सोसाइटी काम करती थी, तो उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, उससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इन सब चीज़ों से क्वेश्चन पूछी जाती है। वर्ल्ड history का एक भी एक पार्ट इसमें आपको देखने को मिलेगा। वर्ल्ड history में आपको ये देखने को मिलेगा कि जो यूरोपियन history है उसी को हम ब्रॉडली वर्ल्ड history बोलते हैं। तो जो यूरोपियन history है उसमें जो इंपॉर्टेंट इवेंट्स हुए हैं, जैसे कि French revolution, industrial revolution, American revolution, आपको वहाँ पे जर्मनी और इटली का यूनिफिकेशन हो गया, उससे पहले का जो फ्यूडल सिस्टम था उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। उससे पहले जो यूरोप में ग्रीक का जो सिविलाइजेशन था, मेसोपोटामिया का सिविलाइजेशन था, तो आपको इसके बारे में एक नॉलेज होना चाहिए। क्वेश्चन यहाँ से बहुत ज़्यादा नहीं होंगे, पर हाँ आपको एक ब्रॉडर नॉलेज होना चाहिए वर्ल्ड हिस्ट्री का कि वर्ल्ड हिस्ट्री में एक्चुअली हुआ क्या है। और कंटेम्प्रेरी पीरियड का भी आपको जानकारी होनी चाहिए। तो कंटेम्प्रेरी में अगर हम इंडिया के बारे में बात करें तो पोस्ट 1947 जो भी डेवलपमेंट हुए हैं इंडिया में, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद जो भी डेवलपमेंट हुए हैं, कौन से प्रधानमंत्री के अंदर में क्या-क्या हुआ है, उसके बारे में भी आपको ब्रीफ नॉलेज होनी चाहिए। हो सकता है कॉम्प्रिहेंशन में क्वेश्चन डाल के आपसे ये पूछ दे। तो सबसे तो ये तो एक बात हो गई कि जो JNU ने सिलेबस प्रोवाइड किया अपने प्रोस्पेक्टस में हिस्ट्री के लिए, लेकिन ये सिलेबस बहुत ज़्यादा डिटेल्ड नहीं है, इसमें बहुत ज़्यादा डिटेलिंग नहीं है। जो डिटेल्ड सिलेबस होगी उसमें जो आपका सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होगा उसके बारे में मैं इसमें थोड़ा डिस्कस कर देना चाहता हूँ। उसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट है ना वो ये है कि आपको इंडियन हिस्ट्री के अलग-अलग फेजेस के बारे में अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। तो अगर हम स्टार्ट करते हैं स्टोन एज से, तो स्टोन एज में आप जानते हैं Palaeolithic age, Mesolithic age, Neolithic age, Chalcolithic age. तो ऐसे एज जहाँ पे जो स्टोन था और अ, कोई एक, अम, अ, मतलब उस स्टोन का ही ज़्यादा यूज हुआ करता था, तो पैलियोलिथिक एज की हम बात करते हैं। फिर एक एज, एक एज ऐसा आया जहाँ पे किसी मेटल का डिस्कवरी हुआ, लेकिन साथ-साथ स्टोन भी यूज होता था, तो फिर हम उसके बारे में बात करते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट हो गए। ऐसे अगर आप हिस्ट्री को ब्रॉडली अगर <clears throat> पढ़ना चाहोगे तो उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है ना हिस्ट्री का, वो होता है हिस्टोरिक एज का, कि जिसके बारे में हमें एविडेंस पता है, जिसके बारे में हमें आर्कियोलॉजिकल या, अ, किसी भी मीडियम से हम उसके एज को अच्छे से जान पाते हैं, तो वहाँ से इंपॉर्टेंट हो जाती हैं चीज़ें। लेकिन उससे पहले का भी जो प्रोटो हिस्ट्री का पार्ट है या प्री हिस्ट्री का पार्ट है, उससे भी क्वेश्चन आते हैं, तो उससे भी आपको उसको भी देखना होगा, एक बार अच्छे से समझना होगा उन सब चीज़ों के बारे में। को जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होगा आपका एंशिएंट इंडिया में, उसमें हड़प्पन सिविलाइजेशन से क्वेश्चन आता है। ह-, हड़प्पन सिविलाइजेशन जो था वो चैल्कोलिथिक एज का पार्ट था। इसमें अलग-अलग कल्चर थे, जैसे Kaitha culture, Ahar culture, Jorwe culture, Malwa culture. तो इसके बारे में you must have to you know have a understanding of all this cultures. Then after, uh, जो इंपॉर्टेंट है that is Vedic age. So Vedic age, uh, में दो पार्ट है, early Vedic and later Vedic. तो वैदिक एज 1500 बीसी से 600 बीसी तक चला था। इसमें क्या-क्या डेवलपमेंट हुए, तो जितने भी वेदास थे, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद, तो जितने भी वेदास थे या जो हिंदू टेक्स्ट थे, ठीक है ना, स्मृति थे या संहितास थे, जितने भी चीज़ थे उनके बारे में आपको यहाँ पे नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि इन्हीं सब चीज़ों से आपको सोशल हिस्ट्री के बारे में पता चलता है, ठीक है। तो सोशल हिस्ट्री इस समय का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, अ, वैदिक और लेटर वैदिक एज का। उसके बाद अगर हम देखें तो जो नेक्स्ट टॉपिक होगा वो महाजनपद से होगा। महाजनपद से क्वेश्चन बहुत, अ, अच्छे आते हैं। तो महाजनपद की शुरुआत कहाँ से हुई थी, है ना, यहाँ पे अलग-अलग हरियंका डायनेस्टी है, चाहे वो मौर्य डायनेस्टी हो, तो उससे क्वेश्चन बहुत अच्छे आते हैं। उसके, उससे क्वेश्चन आपको याद करना होगा। वहाँ से एक पॉलिटिकल हिस्ट्री आपको मिलेगी कि कौन से रूलर है, कौन से रूलर के अंदर में क्या-क्या काम हुआ। तो ये वैदिक एज के बाद महाजनपद एज के बारे में आपको जानना है। इसके बाद अगर हम देखते हैं तो पोस्ट मौर्यन एज है। पोस्ट मौर्यन एज में जो अलग-अलग डायनेस्टी आई, जैसे सुंगा, सतवाहना, कानवा, जो इन्वेजन्स हुए, यानी जो अगर क्वेश्चन आप ये देखो कि जो फॉरेन से इंडिया पे मतलब इन्वेजन्स हुए, उसमें जैसे सबसे पहले ग्रीक का हुआ, साकाज का हुआ, कुषाण का हुआ, तो इन सब चीज़ों के बारे में भी आपको जानना होगा। इसके बाद जो एक बहुत गोल्डन एज आता है इंडियन हिस्ट्री में, जिसको हम गुप्ता एज बोलते हैं, तो गुप्ता एज के बारे में पढ़ना होगा। ये 300 एडी से 550 एडी तक चला था। इसके बाद पोस्ट गुप्ता एज के बारे में आपको पढ़ना होगा। और फिर स्टार्ट होता है पोस्ट गुप्ता एज के बाद मिडिवल इंडिया। तो मिडिवल इंडिया के भी दो पार्ट है। एक तो हो गया आपका early medieval India. Early medieval India में आपको हिंदू रूलर्स जो राजपूताना था वहाँ उसके बारे में पढ़ना होगा। और उसके बाद आता है मिडिवल एज। तो मिडिवल एज में क्या है कि मिडिवल एज में आपको जो मुस्लिम डायनेस्टी थी, चाहे वो दिल्ली सल्तनत हो या मुग़ल हो, उसके बारे तक आपको, उसके बारे में आपको पढ़ना है। मिडिवल एज जो है 1707 में ख़त्म होता है। अलग-अलग हिस्टोरियंस का अलग-अलग पैमाना है, पर 1707 में मिडिवल एज ख़त्म होता है, क्योंकि 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है। और औरंगजेब की मृत्यु के बाद जो पूरा का पूरा मुग़ल एम्पायर होता है उसका एक डिक्लाइन फेज आता है और उसमें वो पूरा का पूरा डिसइंटीग्रेट हो जाता है। और उसके बाद हम देखते हैं कि जो यूरोपियंस है उनका लगभग <clears throat> भारत पे कब्जा हो जाता है। तो उसके बाद स्टार्ट होता है मॉडर्न एज। मॉडर्न एज बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको एक्सटेंसिवली ये मॉडर्न एज पढ़ना है, क्योंकि क्वेश्चन इसमें हमेशा बहुत ज़्यादा आता है। तो मॉडर्न एज में क्या है, देखो मॉडर्न एज में सबसे पहला तो एक पार्ट होगा जब यूरोपियंस इंडिया आएंगे, तो चाहे वो पुर्तगीज़ हो, डच हो, फ्रेंच हो, ब्रिटेन हो, ये सब पहले इंडिया आएंगे, अलग-अलग जगह पे फैक्ट्री लगाएंगे, अलग-अलग पॉलिटिकल कंक्वेस्ट करेंगे, अलग-अलग पे वॉर करेंगे। फिर एक समय आएगा जब ये यूरोपियन आपस में लड़ेंगे, ये यूरोपियन आपस में लड़ेंगे, ट्रिटीज़ करेंगे और फिर एक दूसरे को क्या करेंगे, एलिमिनेट करेंगे। लास्ट में हम देखेंगे कि ब्रिटेन इन सब में आगे निकल जाता है और फिर ब्रिटेन, ब्रिट, ब्रिटिश का जो रूल है वो इस्टेब्लिश होता है इंडिया में। और फिर स्टार्ट होता है जो ब्रिटेन का लड़ाई है वो इंडियन किंग्स से। तो पहले हम बंगाल में देखेंगे, अलीवर्दी खान हो, सिराजुद्दौला हो, फिर हम मैसूर में देखेंगे, बॉम्बे में देखेंगे, महाराष्ट्र में देखेंगे, कर्नाटक में देखेंगे। तो अलग-अलग जगह पे फिर ब्रिटिशर्स ने इंडियन किंग्स के साथ क्या की, लड़ाई किया, वहाँ पे वॉर लड़े और वहाँ पे ट्रिटीज़ की। अलग-अलग इन्होंने प्रोविजंस लाए, जैसे ज़मींदारी सिस्टम हो गया, रैयतवारी सिस्टम हो गया, महलवारी सिस्टम हो गया। उसके बाद अगर आप देखोगे तो इनका अलग-अलग पॉलिसी था एनेक्स करने का, जैसे सब्सिडरी अलायंस हो गया, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स हो गया। तो इन सब के बारे में आपको डिटेल से पढ़ना होगा कि कौन से गवर्नर जनरल ने या कौन से वायसराय ने किस समय में कौन सा डिसीजन लिया था। उसके बाद एक सबसे इंपॉर्टेंट इसमें म्यूटनी होती है 1857 की, इसके बारे में आपको डिटेल में पढ़ना होगा क्योंकि इससे क्वेश्चन बहुत अच्छे पूछे जाते हैं। तो म्यूटनी आपको अच्छे से पढ़ना होगा। और म्यूटनी के बाद जो एक क्राउन्स एक्ट आया 1858 का क्राउन्स एक्ट आया, और उसके बाद जो एक फंडामेंटल चेंज हुई ब्रिटिश पॉलिसी में इंडिया के लिए, उसके बारे में आपको पढ़ना होगा। उसमें भी अलग अलग एज है, एक एज ऐसा है जहाँ पे आपको कुछ ये देखने को मिलता है कि जो ब्रिटेन है उन्होंने इंडियन को अपने में पार्ट बनाया कि चलो हम इंडियन को थोड़ा बहुत रिप्रेजेंटेशन देते हैं, तो चाहे वो रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1861 हो या रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1892 हो। फिर एक नेशनलिस्ट फेज आता है 1905 के बाद जब स्वदेशी मूवमेंट होता है, जो लॉर्ड कर्जन है वो बंगाल का पार्टीशन करते हैं, और फिर धीरे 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 हमको ये देखने को मिलता है कि पूरा का पूरा जो ये नेशनलिस्ट मूवमेंट है वो एक ब्रॉडर फ्रेमवर्क में चलता है। और ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इंडियन हिस्ट्री का, जहाँ से हर एग्जाम में क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। यहाँ पे आपको फिर महात्मा गांधी के बारे में, महात्मा गांधी के आने के बाद क्या-क्या डेवलपमेंट हुए, तो ये सब सारी चीज़ें पढ़नी होंगी। तो मैंने बस ब्रॉडली यहाँ पे मॉडर्न एज लिखा है, लेकिन मॉडर्न एज ही बहुत बड़ा है, मॉडर्न एज के ही अंदर बहुत सारे पार्ट हैं जो आपके करने होंगे। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन सी बुक आपको पढ़नी है इसके लिए। देखो बुक लिस्ट आपको अभी क्या है कि अगर आप देखोगे तो अभी ये आ, मार्च का महीना चल रहा है, तो अभी अप्रैल मई जून आपके पास 2-3 महीने हैं, ज़्यादा आपके पास टाइम नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपके पास 6 महीने हैं या 7 महीने हैं या ऐसा एक साल है। तो इसमें क्या है कि आपको अपनी बुक लिस्ट काफ़ी शॉर्ट रखनी है। आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है रिवीजन पे काम करो, कम से कम बुक पढ़ो। तो ऐसी कौन-कौन सी बुक है जो अभी आप पढ़ सकते हो और अभी उससे आपका सबसे ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है। तो अगर हम उसकी बात करें तो उसमें अगर हम एंशिएंट इंडिया के पार्ट में आए तो एंशिएंट इंडिया में आर एस शर्मा की जो किताब है बहुत ही फेमस किताब है। पहले एन सी ई आर टी इसको लिखती थी और एन सी ई आर टी में फिर बदलाव आया, एन सी ई आर टी जो अभी न्यू एन सी ई आर टी आ गई है उसमें आर एस शर्मा की किताब नहीं है। तो आर एस शर्मा की ऑक्सफोर्ड जो पब्लिकेशन है वो किताब प्रिंट करती है। तो आर एस शर्मा की जो किताब है एंशिएंट इंडिया पे वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आपको पढ़नी ही है। उसके बाद अगर आपके पास टाइम है या आपने पहले से पढ़ रखी हो इन सब में से कोई भी एक किताब, तो आप उसको रिवीजन के लिए उठा सकते हैं, आप उसको फिर से एक बार देख सकते हैं। तो वो चाहे रोमिला थापर की अर्ली इंडिया हो या एल वसम की the wonder that was India हो। लेकिन अगर मेरी मानो तो आपको अभी के लिए, अगर आप नए हो, अभी आपने अभी तैयारी स्टार्ट की है या आपने अभी तक बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ा है, तो आप आर एस शर्मा को 1 2 3 बार जितनी बार चाहो उतनी बार इसको पढ़ लो। इसके साथ ही देखो क्या है कि जो न्यू history I, new N C E R T आई है ना, उसमें ये हुआ है कि जो एन सी ई आर टी है उसको थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री के नाम से क्लास ट्वेल्थ में पढ़ाया जाता है। तो उसके 3 पार्ट है, 1 2 और 3। तो पार्ट 1 जो है वो एंशिएंट पार्ट से डील करता है, पार्ट 2 जो है वो मेडिवल पार्ट से डील करता है और पार्ट 3 जो है वो मॉडर्न पार्ट से डील करता है। तो ये आपको इस सब के साथ साथ पढ़ते जाना है। अगर आप आर एस शर्मा पढ़ रहे हो तो साथ साथ आपको एंशिएंट में जो थीम्स ऑफ इंडियन हिस्ट्री है उसका पार्ट वन भी पढ़ लेना है। देखो ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि देखो अगर आप सिलेबस देखोगे ना जेएनयू का तो उसमें लिखा है सोशल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल हिस्ट्री। आपको पॉलिटिकल हिस्ट्री तो एंशिएंट में या आर एस शर्मा में या सतीश चंद्रा में या बिपिन चंद्रा में अच्छे से मिल जाएगी, पर एक सोशल हिस्ट्री का या उस समय जो सोशल, आप ये कहो ना कि उस समय का सोसाइटी कैसा था, इसके बारे में बहुत अच्छे से थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री में दिया हुआ है। तो आपको उसके साथ ये पढ़नी ही पढ़नी है, इससे क्वेश्चन आते ही हैं, आपको आपके कॉम्प्रिहेंशन में ये हेल्प करेगा। तो ये थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री आपको पढ़नी है। तो बस मिडिवल में आप सतीश चंद्रा पढ़ो, सतीश चंद्रा इनफ है। मिडिवल से आप अगर देखोगे तो उसमें फैक्ट्स ज़्यादा है, डाटा ज़्यादा है, कौन सा रूलर था, उसके समय में क्या हुआ, और उसके साथ साथ आप थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री का पार्ट टू पढ़ सकते हो। फिर आप मॉडर्न में आओ तो मॉडर्न में पहले आप बिपिन चंद्रा पढ़ लो एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए, और फिर जो है सो आप राजीव अहीर पे जा सकते हो। वर्ल्ड हिस्ट्री की अगर बात करें तो उसमें अर्जुन देव अभी के लिए पढ़ सकते हो, अगर आपके पास टाइम है और अगर आपने पहले से पढ़ रखा है तो नॉर्मन लोए भी अच्छी किताब है, उसको आप रेफर कर सकते हो। साथ ही अगर आप सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट को देखो तो इसमें नेट जे आर एफ का पेपर आता है। आपको नेट जे आर एफ के पेपर सारे लगाने हैं, जितने भी पेपर हुए हैं लगभग 2009 से लेके अभी तक का, आपको सारे नेट जे आर एफ के पेपर लगाने हैं, जितने भी एम सी क्यूज़ हैं उसमें उसको आपको याद करना है। तो आज के लिए इतना ही। अगर आप इस, इन सब चीज़ों को अच्छे से कर लेते हो तो फिर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। So thank you, thank you for listening.